दोस्तों नमस्कार, जय श्री कृष्णा, जय श्री राधे। दोस्तों आज हम बात करेंगे mulank8 वाले लोगों के लिए 2025 कैसा रहेगा, यानी कि आने वाला यह नया वर्ष 2025 mulank8 वाले लोगों के लिए शिक्षा, स्वास्थ्य, करियर, व्यापार या फिर उनके लिए किस प्रकार का रहने वाला है, आइए जानते हैं। दोस्तों अगर आपका जन्म किसी भी महीने की 8 तारीख, 17 तारीख या 26 तारीख को आपका जन्म हुआ है तो आपका mulank8 बनता है। और mulank8 वाले लोग बहुत ही ज़्यादा, बहुत डिले काम करने वाले या फिर उनके काम में बहुत डिले होने वाला या फिर बहुत ज़्यादा वो अपनी लाइफ में संघर्ष से गुजरते हैं। जितना संघर्ष, जितनी कठिनाई mulank8 वाले देखते हैं उतना कोई भी नहीं देखता है, इसीलिए ये लोग बहुत ही अनुभवी हो जाते हैं। अब 2025 को अगर हम टोटल करते हैं तो 8 नंबर से रूल होने वाले शनि, जो आपके मूलांक के स्वामी हैं वो शनि हैं, और 2025 को टोटल करते हैं तो उसको टोटल करने से 9 नंबर यानी 9 नंबर प्राप्त होता है और उसके स्वामी मंगल बनते हैं। मंगल शनि को सम मानते हैं, लेकिन शनि मंगल को शत्रु मानते हैं। यानी कि आपके मूलांक के स्वामी उनको जिनके वर्ष में आपको जाना है, जिनके वर्ष में आपको अपनी जिंदगी बिताना है, उसको शत्रु मानते हैं। तो यानी कि आप इस वर्ष में बहुत ही ज्यादा संघर्ष बिताने वाले हैं, संघर्ष से हर काम निकालने वाले हैं। काम डिले तो होंगे ही होंगे, बल्कि काम करने में एक भय और एक डर भी लगेगा कि हम इसे शत्रु मानते हैं, न जाने ये हमें किस तरीके से ट्रीट करेगा, किस तरह से देखेगा। तो उसी हिसाब से देखा जाए तो विद्यार्थियों का पढ़ाई में मन नहीं लगेगा, बहुत ज़्यादा डर, संकोच और भय का माहौल रहेगा। करियर में भी बहुत ज़्यादा उतार चढ़ाव का समय रहेगा। प्राइवेट सेक्टर में देखा जाए तो 2025 में जॉब जाने का खतरा या भय आपको सताएगा। आपके ऑफिस में अगर 200 लोग काम करते हैं तो 200 में से 50 की जॉब चली जाएगी, तो आपके अंदर डर आना स्वाभाविक है। उसके साथ साथ मैं आपको ये कहूँगा कि सरकारी जॉब में षड्यंत्र आपके खिलाफ बहुत होंगे और षड्यंत्रों से आप परेशान भी होंगे। 2025 में mulank8 वाले लोगों के लिए, क्योंकि देखिए आपके मूलांक के स्वामी शनि बनते हैं और वर्ष के स्वामी मंगल हैं, तो उस कारण से मैं यही कहूँगा कि बहुत ज़्यादा झगड़े, लड़ाई, खतरे ये तो आपके सामने आते ही रहेंगे। उसके साथ साथ शनि मंगल जब आपस में मिलते हैं तब विध्वंस करवाते हैं, दुर्घटनाएं करवाते हैं, तो दुर्घटनाओं के योग भी दिखाई पड़ रहे हैं। यानी कि 2025 में कई बार दुर्घटना या फिर कोई भी सर्जरी, इंजरी इत्यादि आपको हो सकती है। बहुत ज़्यादा आप इस चीज़ से ध्यान रखें कि कोई भी ऐसा खतरनाक या रिस्क भरा काम ना करें। वाहन देखभाल के चलाएं और जल्दबाजी जितनी करेंगे उतनी बड़ी चोट लगेगी, चाहे वो जिंदगी के किसी भी काम में हो, चाहे वाहन की रफ्तार हो। तो जल्दी में बिल्कुल ना रहें, क्योंकि कहते भी हैं जल्द मतलब खतरे से तो देर भली। तो आप यही समझ लीजिए कि आपके लिए जितना आप जल्दी कोई भी काम करेंगे वो काम बिगड़ेगा, क्योंकि काम तो सब लेट ही होंगे और लेट जब काम होंगे तो आपको दिक्कत होगी और दिक्कत होगी तो आप जल्दी करना चाहेंगे और जल्दी जब करेंगे तो वो काम बिगड़ ही जाएगा। इसलिए बिगड़े ना, उससे अच्छा देर में ही सही लेकिन पूरा तो हो जाए। ये वर्ष सबसे ज़्यादा उन लोगों के लिए खतरनाक है जो कोर्ट कचहरी से संबंधित कार्य करते हैं या फिर वकील हैं, जज हैं। और मैं ये भी कहूँगा कि जो दलाली का काम करते हैं या ब्रोकरी का काम करते हैं और पुलिस विभाग में भी रिश्वत इत्यादि यानी थोड़े से करप्ट हैं, उनके लिए ये वर्ष बहुत खतरनाक रहेगा। बहुत ज़्यादा परेशानियां तो आएंगी ही आएंगी। मैं तो ये कहूँगा कि यहाँ पर परेशानियों से ज़्यादा आपके करियर के लिए खतरनाक है ये वर्ष, और ये डराने वाली बात नहीं है, बस आपको सावधान करना चाहता हूँ। बाकी अगर आप ईमानदारी से चल रहे हैं, चाहे पुलिस विभाग में हैं चाहे कोर्ट कचहरी में, तो ऐसी कोई दिक्कत नहीं आने वाली है। हालांकि अगर आपके कोर्ट कचहरी में केस चल रहे हैं, आप किसी प्रकार से ज़मीन या फिर कोई प्रॉपर्टी का केस लड़ रहे हैं और आपके पक्ष में चीज़ें आपको लग भी रही हैं कि आ जाएंगी, या फिर आप हर तरीके से सही हैं, तब भी आपको खतरा नज़र आएगा और तब भी विरोधी पक्ष आपको परेशान करेगा, त्रस्त कर लेगा। कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा आप परेशान होने वाले हैं इस वर्ष में। इस वर्ष में कोर्ट कचहरी में पैसा बहुत जाने वाला है। मैरिड लाइफ और लव लाइफ में तनाव की स्थिति रहेगी, बहुत झगड़े लड़ाई होंगे और लव लाइफ में कई बार बहुत ज़्यादा टॉक्सिक रिलेशनशिप बन के ब्रेकअप भी होगा। विशेष रूप से जून के महीने में ब्रेकअप होगा और मैं आपको ये कहूँगा कि 17 जून को ब्रेकअप का बहुत ज़्यादा चांस है कि जहां ब्रेकअप, ऐसा ब्रेकअप हो जाए कि 3 महीने बात ही ना हो, लेकिन परमानेंट ब्रेकअप दिखाई नहीं पड़ता है। मैरिड लाइफ में कोर्ट कचहरी तक या धमकियों तक बात पहुंच सकती है, सोसाइटी में इज्जत उछल सकती है, बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं। अब अच्छी चीज़ें किन के लिए हो सकती हैं मैं आपको वो भी बता देता हूँ। अच्छी चीज़ें उन लोगों के लिए हो सकती हैं जो पुराने वाहन क्रय विक्रय का काम करते हैं, वाहन रिपेयरिंग का काम करते हैं या फिर किसी प्रकार से हार्डवेयर का बिजनेस करते हैं, उन लोगों के लिए समय फिर भी शुभ रहेगा। तो दोस्तों यह था mulank8 वाले लोगों के लिए 2025।
इस प्रकार का रहने वाला है। अगर आपको यह वीडियो पसंद आए, इस वीडियो को लाइक शेयर कमेंट जरूर करें और चैनल पर पहली बार आए हैं चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लें। बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।